हे दोस्तों मेरे नाम है अंकूर और आप देख रहे है टेक खबार आज किस वीडियो में आपको काफी चटपेड़ी न्यूइस देने वाला हूँ जो रियल्मी रेड्मी और सैमसंग की तरफ से निकल कर आ रही है और पोको की तरफ से और ओपो की तरफ से भी काफी अच्छी निकल करा रही है तो गाइस यह सब को जानने के लिए बिने स्किप के वीडियो को लाज तक जरूर देखे अगर आप हमें चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्क्राइब जरूर कर ले सब्सक्राइब बैल एकन को जरूर दबाले और एट सी लेटाइस सब्सक्राइब कर सकते दोस्तों सुरुवात करते हैं सैमसंग से मुझे लगता है आप में से बहुत से लोग सैंसंग गलेक्सी एफिप्टी टू का इंजार कर दे होगी गैस मैं आपको बता दो कि अगर हम 91 मोबायल की रिपोर्ट माने तो सैंसंग गलेक्सी एफिप्टी रियली में की तो आप में से बहुत से लोग रियली में के इंजार कर रहे होगे नए स्मार्टफोन का क्योंकि गईस दो या तीन महिने से रियली में अपने कोई भी स्मार्टफोन इंडे की मार्केट में लोंच नहीं किया गये है और देखा जाए तो रियली में X7 का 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 काफ़ी लोग इंजार करें रियल्मी एक्सेंट स्रीज का तुम्हें आपको बता दू कि रियल्मी एक्सेंट स्रीज को 28 जनवरी को लॉंच किया जा सकते हैं यहां पर आपको अच्छे कैमरे यहां पर दिये जाएगे इसका अंदर एक्सेंट और एक्सेंट प्रोज मोबाइल फोन रहने वाले जो काफी अग्रेसिव क्यूमत के साथ लॉंच किया जाएगर नो डाउट ड़ाइज रियल्मी की सियो मादव सेट ने टीज करने भी स्टार्ट कर दिया है क क्योंकि हाली में अपने ट्वीट में रियल्मी की सियो ने पूछा था कि आपको सबसे ज़्यादा अच्छा स्मार्टपोन कौन सा लगने वाला है रियल्मी एक्सेवन और एक्सेवन प्रो में से मंदलब कुछ ऐसी ट्वीट उन्हें पूछा था तो इसका मतलब यह रियल रियल्मी वी 15 से मिलता जूलता था तो गईसा फाइनली कंपर्म हो गया है कि जिस मोडल नंबर से ब्याइस साइट को पर एक स्मार्टपोन रियल्मी का लीक होकर आया था वो डेफिनली रियल्मी वी 15 है तो इसके मतलब आपको आने वाली दिलों में रियल्मी वी 15 भी इंफ्रमेशन सामने नहीं आ रही है लेकिन रेडमी के 40 सेरीज के बारे में कुछ इंफ्रमेशन सामने आई है दोस्तों रेडमी के ओपिशन ने वाइबो के ऊपर टीज करना स्टार्ट कर दे हैस्टक के 40 इसका मतलब के 40 सेरीज आपको बहुती जल्दी देखने को मिल अगर रेडमी के 40 को 25,000 के असपास लौंच किया जाता है तो काफी अच्छी बात रहने वाली है अब बात करते हैं पोको की आपके याद होगा 2018 में पोको एफ़न को लौंच किया गया था जा कुब कम कीमत के अंदर स्नैप ड्रागन 845 का पारफुल एसोसी मिलता था लेकि जो एक्सरी जाती है पोको की उससे पारफुल पर्फॉमेंस आपको पोको की एप्टू पर देखने को मिल जाएगी तो इसका मतलब एक्सरी पर आपको स्नैप ड्रागन 730 2G का एसोसी मिलता था तो ऐसे में पोको एप्टू पर हो सकते हैं आपको स्नैप ड्रागन 865 का पा कीटिए में ओफिसली लोंच किया है एड़ जी ब्रेंप पलस वन ट्वेंटी एड़ बी इंटरने स्टेज के साथ ये स्मार्टपॉन आपको 35,990 रुपे में मिलता है 64 मेकल की कोड कैमरे के सेटप दिया गया है 32 मेकल के सेलपी कैमरे है और मैं आपको बता दूँ कि ओपोर रैनो 5 प्रो स्मार्टपॉन इंडिया का पहले ऐसा स्मार्टपॉन है जा आप लोगों को मीडे अटक डेमिसेटी 1000 पलस का एसो सी मिलते है काफी पारफूल इससी है 5G network भी आपको देखने को मिलते है 65W की dart charging को काफी अची display दी गई है साथ में open अपने TWS को भी launch किया है तो no doubt काफी अची launching आज open ने की है तो guys अब बात करते हैं gaming smartphone की आपको पता होगे कि ROG Phone 3 एक best gaming smartphone था बट guys अब ROG Phone 3 के success है यानि कि ROG Phone 5 को बहुत ही जल्दी launch किया जाएगा Digital chat station की तरफ से बताया गया है कि हाँ पर आपको 6000 mAh की मैसी बैटरी मिलेगी और इससे charge करने के लिए आपको 65W की far charging भी दी जाएगी no doubt काफी अच्छा power backup मिलेगा और इससे charge करने के काफी अच्छे far charging आप लोगों को देखने को मिलने वाली है अगर आप game खेलना पसंद करते हो और आने वाले दिनों में आप लोग एक gaming smartphone की तलास में हो तो no doubt आप ROG Phone 5 का wait कर सकते हो ये smartphone भी definitely कुछ दिनों के बाद launch कर दिया जाएगा तो guys आज के इस video में बस इतना ही मुझे पुरी-पुरी आसा है कि आपके video जरूर अच्छी लेगी होगी अगर आपके video अच्छी लेगए तो video को like और share जरूर करे और channel को ने हो तो channel को subscribe करके side में पहले icon को जरूर दबा ले तो चले गईज अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगे तब तक के लिए टाटा बाई बाई